Hello and welcome to Bollywoodwallah. I am Sonup. दोस्तों Gyaarah Gyaarah नाम का एक नया वेब सीरीज देख रहा था मैं Zee5 पर। यार दोस्तों मैं आपको एक बात बताता हूँ, ये एक्चुअली बेस्ड है 2016 का एक कोरियन वेब सीरीज पर जिसका नाम था सिग्नल। तो उसका एडेप्टेशन रीमेक आप बोल सकते हो। अब सिग्नल जो था वो बेस्ड था फ्रीक्वेंसी नाम के एक फिल्म पर, उसका प्रीमाइस था। अब दोस्तों यार मैं आपको एक बात बताता हूं, जिस तरह से ये वेब सीरीज शुरू हुआ Gyaarah Gyaarah, वो इनिशियल प्रीमाइस आप जब देखते हो, एक वॉकी टॉकी के जरिए दो डिफरेंट टाइमलाइन से दो डिफरेंट लोग कम्युनिकेट कर रहे हैं, एक पास्ट कनेक्ट हो रहा है प्रेजेंट से, एंड मतलब जो प्रेजेंट है वो पास्ट से कनेक्ट हो रहा है, एंड जो पास्ट है उसके लिए ये फ्यूचर है, प्रेजेंट जो है वो फ्यूचर है। तो information is being exchanged and how certain things can they be stopped और not stopped. ये जो इनिशियल प्रीमाइस जिस तरह से चला, जब राघव और धैर्य के बीच में जो पर्टिकुलर कनेक्शन एस्टैब्लिश होता है, होता है through that walkie talkie in two different timelines, वो प्रीमाइस इनिशियली जिस तरह से चला इस वेब सीरीज में वो मुझे इंटरेस्टिंग लगा। बट यार धीरे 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 यार वो जो कॉन्वर्जेशंस है between these two people in these two different timelines and whatever was happening, वो मुझे यार प्रोसीडिंग्स बहुत ही एवरेज लगने लगा यार। It started dragging after a certain point and the conversations also after a certain point between these two different timelines as it were as it was unfolding, it started getting monotonous यार। तो ठीक ठाक ही लगा, उतना कुछ खास मेरे को लगा नहीं। एंड यार एक चीज मैं बताता हूँ, सी राघव और धैर्य ने अच्छा एक्टिंग किया है, बट यार they didn't look like police officers यार। कॉप वाला वो वाइब, पुलिस ऑफिसर वाला वो वाइब दोनों की तरफ से नहीं मिला यार। तो वहां पे एक थोड़ा डिसअपॉइंटमेंट हल्का सा हुआ। कृतिका कामरा भी है इसमें, good looking girl, good actress, but यार ये रोल उनको जमा नहीं है यार, कॉप वाला यार। She looked completely out of place is what I felt. And, uh, ठीक है यार। और हर्ष छाया यार, हर्ष छाया का जिस तरह से रोल दिया है, गाली गलोच भी कर रहा वो यार, मतलब मुझे लगा वो अपना जो उनका अनदेखी में जो रोल था वही सेम रोल का एक स्लाइटली माइल्डर वर्जन दिखाने का कोशिश किया है यार। तो मैं भी बोला मतलब he was actually wasted according to me यार। तो वहां पे भी थोड़ा डिसअपॉइंटमेंट हुआ, बट प्लॉट जिस तरह से चला दोस्तों, एंड जो required thrill, required tension, required excitement चाहिए था वो उतना भारी मात्रा में मिला नहीं। इनफैक्ट मैं आपको बताता हूँ, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, चौथा एपिसोड तक उतना कुछ खास मेरे को लगा नहीं। चौथे एपिसोड के अंत में थोड़ा सा थ्रिल ऐसे बढ़ते गया, फिर पांचवें छठवें एपिसोड में थ्रिल, टेंशन, एक्साइटमेंट आपको मिलेगा। The climax I think the eighth episode, eight episodes, eighth episode वाला जो पर्टिकुलर लास्ट सीक्वेंस है जिस तरह से वो चलता है एंड क्या कुछ होता है वहां पे, धूम धमाका जो भी है, एंड उसके बाद जो एक फोन कॉल आता है लास्ट में, वहां पे थोड़ा सा थ्रिल आप महसूस करोगे, थोड़ा सा एक्साइटमेंट आप महसूस करोगे। But overall I thought the screenplay so to speak was just स्लो यार। वो उतना टाइट या फास्ट पेस नहीं लगा एंड लंबा ड्यूरेशन वाला था यार। तो अगर और ज्यादा टाइट रखते स्क्रीन प्ले को तो और ज्यादा इंटरेस्टिंग हो सकता था। बट यार ये कोरियन सीरीज को रीमेक करने का ये जो आइडिया है वो मतलब कहां से आया एंड क्यों आया वो मेरे को समझना है यार। कोरियन सीरीज यार वो भी काफी टाइम हो गया है यार, तो क्यों उसको लेके आया I don't know यार। तो ओवरऑल मेरे को तो एवरेज ठंडा ही लगा, ज्यादा कुछ ज्यादा खास लगा नहीं। Acting by Raghav Juyal and Dhairya, दोनों ने अच्छा एक्टिंग किया है, बट वो कॉप वाला वाइब नहीं है, बट एक्टिंग अच्छा था यार, एक्टिंग वाज नाइस। बट या उनका वो पर्सनैलिटी, वो कॉप वाला वाइब को you know justify नहीं किया, is what I felt. But otherwise acting by these two gentleman quite nice to watch. I am going with two stars. आपको कैसे लगा Gyaarah Gyaarah लिखकर जरूर बताना, of course like share and subscribe भी करना चैनल को, वीडियो को, एंड सुपर thanks का ऑप्शन भी है वो भी आप दे सकते हो, और साथ में इंस्टाग्राम पे भी आप मुझे फॉलो कर सकते हो, मेरा यूजर नेम है एट bollywoodwallah। चलिए टाटा।